दोस्तों मेरे पास ये जो हैंडसेट है realme ब्रांड का है और दोस्तों मॉडल नंबर है realme 8 5G। ध्यान से सुनिए, मॉडल नंबर है realme 8 5G। और दोस्तों वीडियो को थोड़ा सा मैं जूम करता हूं और डिवाइस का आर एम एक्स आपको कंफर्म कर देता हूं। यहां देखिए एक स्टिकर लगा हुआ है और आर एम एक्स है दोस्तों डिवाइस का 3241। ओके, और दोस्तों डिवाइस हमारी ऑन है और डिवाइस में प्रॉब्लम यह है दोस्तों कि डिवाइस हमारी frplock है, यानी कि Google account lock है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं realme 8 5G का Google account lock remove करने का तरीका, यानी कि frpbypass करने का सबसे सटीक तरीका। दोस्तों मेरी इस वीडियो को देखने के बाद सिर्फ और सिर्फ 5 सेकंड में घर बैठे बैठे आप अपने डिवाइस का frplock यानी कि Google account lock remove कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों मैं आपको कंफर्म कर देता हूं कि मेरे पास ये जो डिवाइस है realme 8 5G, ये Google account lock है यानी कि frplock है। तो इसके लिए मैं सिंपल यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा। ओके, ये जो बॉक्स है आपको इस बॉक्स को चेक करना होता है, उसके बाद आप नेक्स्ट कर दीजिए, नेक्स्ट। और यहाँ देखिए दोस्तों यहाँ पे स्किप का ऑप्शन है, तो मैं जैसे ही स्किप के ऑप्शन पे क्लिक करता हूं तो यहां देखिए एक मैसेज आ जाता है और इस मैसेज का मतलब यह है कि आप अपने डिवाइस को किसी वाईफाई के थ्रू कनेक्ट करिए, क्योंकि डिवाइस में नेट का चलना जरूरी है। तो यहां जल्दी से मैं अपने डिवाइस को किसी वाईफाई के थ्रू कनेक्ट कर लेता हूं। अब ये देखिए दोस्तों डिवाइस हमारी कनेक्ट हो गई, यहाँ पे कनेक्टेड आपको शो कर रहा है और ऊपर की तरफ देखिए वाईफाई का सिंबल शो कर रहा है। ठीक है, अब उसके बाद हम कर देंगे नेक्स्ट, नेक्स्ट, ओके। और कुछ सेकंड वेट करिए दोस्तों, आपको पूरी तरह कंफर्म हो जाएगा कि आपकी ये जो डिवाइस है realme 8 5G, ये Google account lock है यानी कि frplock है। और ये देखिए दोस्तों फाइनली दोस्तों आपको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। अब यहां देखिए दोस्तों ऊपर की तरफ लिखा है इंटर पासवर्ड और नीचे की तरफ पासवर्ड का ऑप्शन है। आपसे बोल रहा है कि आप ये पासवर्ड एंटर करिए। ये पासवर्ड देख के दोस्तों हमें पता चलता है कि डिवाइस पहले हमारी पासवर्ड लॉक थी। डिवाइस को unlock करने के लिए हार्ड रीसेट किया गया और जब आप डिवाइस को हार्ड रीसेट करते हैं तो फाइनली आपको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। तो यहाँ आपको करना क्या होगा दोस्तों, सिंपल अगर आपको ये पासवर्ड पता है तो आप ये पासवर्ड एंटर करिए और यहाँ ऊपर से डन कर दीजिए, आपकी डिवाइस बहुत आसानी से unlock हो जाएगी। लेकिन यहाँ दोस्तों हमें अपने डिवाइस का पासवर्ड नहीं मालूम है। ओके, तो हम क्या करते हैं दोस्तों, यहाँ ऊपर से देखिए कट का मार्क बना हुआ है। ठीक है, तो हम इस ऑप्शन को सिंपल यहाँ से कैंसिल कर देते हैं। अब यहाँ दोस्तों आप देखेंगे कि ये बोलेगा कि आप अपने डिवाइस का Google account वेरीफाई करिए। कुछ सेकंड वेट करिए और ये देखिए दोस्तों गूगल वेरीफाई योर अकाउंट। तो यहाँ पे आपको आपके डिवाइस का Google account वेरीफाई करना होगा। अगर दोस्तों आपको आपके डिवाइस का Google account मालूम है तो आप सिंपल यहाँ एंटर करें, नेक्स्ट करें, आपकी डिवाइस बहुत आसानी से unlock हो जाएगी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली दोस्तों हमें अपने डिवाइस का Google account भी नहीं मालूम है, यानी कि हमारी डिवाइस realme 8 5G पूरी तरह से Google account lock है। तो दोस्तों वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा और बहुत ही शानदार ट्रिक आपको बताऊंगा और सिर्फ और सिर्फ 5 सेकंड में घर बैठे बैठे आप अपने डिवाइस को unlock कर पाएंगे, डिवाइस का frplock remove कर पाएंगे। ओके, तो आपको करना क्या है दोस्तों, सबसे पहले तो आप यहाँ से बिल्कुल बैक चले जाएं। बिल्कुल बैक का मतलब आपको चले आना है बिल्कुल होम स्क्रीन पे। ये देखिए हम चले आए बिल्कुल होम स्क्रीन पे। अब यहाँ दोस्तों आपको करना क्या है, नीचे की तरफ दो ऑप्शन है, इमरजेंसी कॉल और नेक्स्ट। आपको सिंपल इमरजेंसी कॉल पे क्लिक करना है, ठीक है। जैसे ही आप इमरजेंसी कॉल पे क्लिक करेंगे आपके डिवाइस का डायल पैड ओपन हो जाएगा और यहाँ पे दोस्तों आपको एक यूनिक कोड डायल करना है, ठीक है। वो कोड कौन सा है आप डिस्प्ले पे देख सकते हैं। सिर्फ ये कोड डायल करिए और आपकी डिवाइस का FRP bypass हो जाएगा, आपकी डिवाइस एक्टिव हो जाएगी, ठीक है। तो ये कोड दोस्तों मैं डायल करता हूँ स्टार हैज एट वन और उसके बाद थ्री, ओके। अब उसके बाद आप सिंपल हैज प्रेस कर दें और कुछ सेकंड वेट करिए और ये देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं आपकी डिवाइस पूरी तरह से एक्टिव हो चुकी है, unlock हो चुकी है। ये देखिए दोस्तों डिवाइस पूरी तरह से एक्टिव हो गई है, देखिए, ओके। अब देखिए डिवाइस पे किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं कर रहा है, हमारी डिवाइस पूरी तरह से unlock हो चुकी है। तो दोस्तों ये ट्रिक आपको कैसी लगी, प्लीज़ दोस्तों इस ट्रिक के बारे में आप अपनी राय हमसे जरूर शेयर करिएगा। अगर दोस्तों मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करिएगा ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.